Hello friends, welcome back to my channel smile openly with doctor Poonam. बहुत सारे लोगों का ये सवाल रहता है, मोस्टली मेरे पास कमेंट भी आते हैं, पेशेंट्स भी ये क्वेश्चन करते हैं कि पायरिया को जड़ से कैसे ख़त्म किया जाए, हमें कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे हम पायरिया को जड़ से ख़त्म कर दें। पायरिया पायरिया की बीमारी के बारे में सब मोस्टली लोगों को पता है कि क्या चीज़ है, कैसे होती है। तो अगर किसी को पायरिया है और बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ये कभी जड़ से ख़त्म नहीं होएगा, पायरिया कभी ख़त्म नहीं होता, तो ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो मुमकिन नहीं है। पायरिया भी जड़ से ख़त्म हो सकता है, लेकिन उसके लिए आपको बहुत सारी चीज़ें करनी होगी, आपको कंटिन्यू रहना होगा, अपने दांतों का ध्यान रखना, एक्स्ट्रा केयर करनी होगी। हम नॉर्मल जो केयर करते हैं उससे भी एक्स्ट्रा केयर अगर आप करोगे तो इसको भी हम ख़त्म कर सकते हैं। तो मेरा आज का वीडियो इसी टॉपिक पे है कि पायरिया को कैसे ख़त्म करना चाहिए, कैसे ख़त्म कर सकते हैं। तो अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक कि पायरिया को कैसे ख़त्म किया जाए। पायरिया क्या होता है कि हमारे जो आ, हम जो भी कुछ खाना खाते हैं, फूड डिपॉजिट जो होता है हमारे, वो हमारे दो दांतों के बीच में फंस जाता है, जहाँ हमारे गम एरिया होता है, यानी कि मसूड़े जहाँ होते हैं। मसूड़ों के अंदर जब खाना फंस जाता है और वो अच्छे से क्लीन नहीं होता, हम ब्रशिंग से या अच्छे से जब वो खाना है फंसा हुआ नहीं निकाल पाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में वहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से मसूड़ों में पस बन जाती है और धीरे धीरे जो हमारी ये जो इन्फेक्शन है वो बढ़ता जाता है और मसूड़ों को धीरे धीरे ख़त्म करता जाता है। साथ ही हमारे जो दांत जिस सॉकेट में रहते हैं, जो हड्डी होती है वो भी धीरे धीरे ख़त्म होने लग जाती है। तो ऐसी कंडीशन में मसूड़े ख़त्म हो जाते हैं तो हमारे दांत भी हिलने लग जाते हैं और मसूड़ों से खून आता है, मुंह से बदबू आती है और दर्द भी रहते हैं, मसूड़ों में सूजन भी आ जाती है। तो ये सब पायरिया में होता है। तो अब ये है कि इसको हम ठीक कैसे करें, अगर एक बार पायरिया हो जाए तो हम लोग इसको ठीक कैसे कर सकते हैं। तो अगर पायरिया की स्टार्टिंग स्टेज है, यानी कि फर्स्ट स्टेज या सेकेंड स्टेज है, जिसमें आपकी ब्लीडिंग हो रही है या माउथ से बदबू आ रही है, हल्के सूजन है मसूड़ों में, थोड़े से मसूड़े आपके ख़राब हुए हैं, ऐसी कंडीशन में इसका ट्रीटमेंट ये है कि आप डेंटिस्ट के पास जाके एक बार इसकी स्केलिंग करवाइए और आपको कुछ मसूड़ों पे लगाने की जो डेंटिस्ट है वो कुछ मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं इसको ठीक करने के लिए। तो एक तो स्केलिंग करेंगे, रूट प्लानिंग करेंगे, जिससे जितना भी आपके गम्स के अंदर जो पस भरी हुई है, जो फूड लॉजमेंट हुआ है, जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन वाली जो डिपॉजिट्स है जिसको हम कैलकुलस वगैरह कहते हैं, वो सब कुछ क्लीन कर देंगे। क्लीन करने के बाद आपका जो डेंटिस्ट है वो आपको कुछ मेडिक मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब करेंगे, जैसे कि मसूड़ों की मसाज करना, जेल्स लगाना, गम पेंट और माउथ वॉश जैसी कुछ चीज़ें आपको प्रिस्क्राइब करेंगे। आपको उनका कंटिन्यू जैसे डेंटिस्ट बताए उसके अकॉर्डिंग आपको वो ट्रीटमेंट लेना है कि आपको कैसे मसाज करनी है, कैसे गम पेंट यूज़ करना है, कंटिन्यू आपको सफाई कैसे रखनी है। ये तो हुआ कि आपको पायरिया को मतलब उसको ठीक करना है, लेकिन एक बार ठीक होने के बाद उसको मेंटेन कैसे रखना है कि वो एकदम ख़त्म हो जाए, कि वापस होए ना। इसके लिए आपको रेगुलर फॉलोअप करना है, यानी कि एक तो अपने दांतों और मसूड़ों की अच्छे से सफाई रखनी है। सफाई में क्या होता है कि आ, कुछ भी हम खाना, आपके एक बार जैसे आपने क्लीनिंग वगैरह करवा ली और आपके मसूड़े अब स्वस्थ है, ठीक है, तो आप भूल जाते हो कि आ, मतलब कैसे इनका देखभाल करनी है। आप सोचते हो कि हमारे तो टीथ है वो अब एकदम ठीक है, आप कभी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ऐसा नहीं होता, वो वापस प्रॉब्लम हो सकती है, वापस फूड डिपॉजिट होकर वापस पायरिया फॉर्म हो जाएगा एक बार होने के बाद। तो आपको अब ध्यान कैसे रखना है, खाना खाने के बाद ब्रश करनी है, साथ में फ्लोस यूज़ करना है, दिन में दो बार यानी सुबह और रात को फ्लोस भी करनी है ब्रश के साथ। कुछ भी फूड लॉजमेंट, कोई भी कैलकुलस वहाँ डेवलप मत होने दो। अच्छे से ब्रश करनी है, सॉफ्ट ब्रिस्टल वाले ब्रश से, ब्रशिंग टेक्निक के थ्रू, मतलब up to down, down to up, इस तरफ के, इस तरीके से आपको अच्छे से ब्रश करनी है। मसूड़ों को ज़्यादा घिसना नहीं है। बहुत सारे लोग हॉरिजॉन्टली ब्रश करते हैं जिसकी वजह से मसूड़े टूटते हैं, ऐसा नहीं करना है। मसूड़ों की रेगुलर मसाज करनी है। अगर वो जेल ख़त्म हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा सा नारियल का तेल लीजिए और अपने जो गम्स है उसको अच्छे से अप टू डाउन मसाज कीजिए, उससे आपके गम मजबूत रहेंगे। साथ ही गुनगुने पानी में नमक डाल के कुल्ले करना है, यह भी आपके मसूड़ों को स्वस्थ रखता है। अगर हो सके तो हफ्ते में एक या दो बार ऑयल पुलिंग कर लीजिए, जिससे भी आपके गम्स हैं वो हेल्दी रहेंगे। इस तरीके से आपको कुछ चीज़ें करनी है ताकि आपके मसूड़ों में वापस इन्फेक्शन ना हो। और अगर आप ध्यान रखोगे, हर सिक्स मंथ्स में आपको डेंटिस्ट विजिट विजिट करनी है कि कुछ भी कैलकुलस या कोई भी प्लाक फॉर्म हुआ, टार्टर फॉर्म हुआ, तो उसको आप क्लीन करवाइए और उसमें कोई भी पस फॉर्म मत होने दीजिए। तब आपका दांत है अब वो स्वस्थ रहेंगे, मसूड़े स्वस्थ रहेंगे और आपके जो पायरिया की प्रॉब्लम है वो भी ख़त्म हो जाएगी। एक तो ये है, ये होती है अगर शुरुआती स्टेज यानी कि ब्लीडिंग हो रही है और गम सभी स्टार्ट ही हुआ है आपके, तब तो ये एकदम बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अब आप, आपकी कंडीशन बहुत सीवियर हो गई है, यानी कि आपके मसूड़े ख़त्म हो गए, दांत बहुत ज़्यादा हिलने लग गए हैं, तो ऐसी कंडीशन में जिसको हम सीवियर सीवियर जो पायरिया होता है अगर वहाँ तक पहुँच गया है तो हम लोग क्या करते हैं कि कोशिश ये करते हैं कि अब वापस तो उस जगह वैसा का वैसा तो हम कर नहीं सकते, लेकिन लेकिन जिस सिचुएशन में वो है वहाँ स्टॉप कर सकते हैं और उससे थोड़ा बेहतर भी कर सकते हैं। तो उसमें क्या होता है कि हम लोग कैसे करते हैं, उसमें भी आपको डेंटिस्ट को दिखाना है, क्लीनिंग करवानी है, रूट प्लानिंग करवानी है, साथ ही वही मेडिकेशंस जो है वो यूज़ करने हैं, लेकिन उसमें थ्री मंथ्स में आपको डेंटल विजिट करते रहना है। और साथ में जितने आपको मैंने पहले इंस्ट्रक्शन दिए थे कि कैसे ब्रशिंग करनी है, वो मोस्टली क्या होता है, बहुत ज़्यादा कैलकुलस होने की वजह से मोबिलिटी बहुत होती है, तो मोबिलिटी होने की वजह से आपको थोड़ा सा केयर ज़्यादा करनी होगी ताकि कोई भी दांत को नुकसान ना हो। मसूड़ों की अच्छे से मसाज करनी है, अच्छे से क्लीनिंग करनी है, गम पेंट का अच्छे से यूज़ करना है। इसके साथ क्या होता है कि बहुत बार ये होता है कि पेशेंट के बहुत ज़्यादा हिल रहे होते हैं और वो चाहते हैं कि उनको स्टॉप किया जाए, तो बोन ग्राफ्टिंग भी एक चीज़ होती है, क्योंकि जनरली क्या होता है, दांत होता है वो हमारी बोन में होता है, हड्डी में होता है, तो वहाँ से हड्डी कैलकुलस क्या करता है, जो जमा होता है वो हमारी हड्डी को ख़त्म कर देता है, जिसकी वजह से दांत हिलने लग जाते हैं। तो अब बहुत सर, थोड़ा सा सर्जिकल प्रोसेस होता है, लेकिन हमारी जो हड्डी होती है, बोन ग्राफ्टिंग का मतलब होता है एक बोन को दूस, दूसरी बोन को वहाँ पे शिफ्ट कर दिया जाता है, जिसकी वजह से सर्जरी के द्वारा वहाँ बोन बना दी जाती है, जिससे वो हिलना है वो कम हो जाता है। तो ये भी एक ऑप्शन है जिससे हम अपने दांतों का जो पायरिया है उसको ख़त्म कर सकते हैं। तो ये इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है और ये ट्रीटमेंट होता है, ये मैंने आपको घरेलू इलाज नहीं बताया है, जनरली जो क्लिनिक्स में होता है वो बताया। अब मैं आपको थोड़ा घरेलू इलाज बताती हूँ कि अगर आप बाई चांस डेंटिस्ट के पास नहीं जा पा रहे हो तो आपको कैसे अपने दांतों को पायरिया को ख़त्म करना है। इसके लिए आपको एक तो आ, मसाज करनी है। अगर जो जेल क्रीम मिल जाए वो बहुत अच्छी बात है, अगर जेल नहीं मिले तो आपको नारियल का तेल लेना है और उसमें नारियल के तेल से अच्छे से अप टू डाउन ऊपर वाले दांतों को, नीचे वालों को, मतलब डाउन टू अप ऐसे अच्छे से मसाज करनी है फिंगर की मदद से। दूसरा, आपको गुनगुने पानी में नमक डाल के कुल्ले जितनी बार कर सको उतनी बार करना। हो सके तो बीटाडीन ला सकते हो, बीटाडीन के गार्गल्स भी कर सकते हो। थोड़े से पानी में थोड़ा सा एक बूंद या दो बूंद, दो ड्रॉप बीटा बीटाडीन डाल दो और उससे आप अच्छे से कुल्ले करो। बीटाडीन ना मिले तो आप फिटकरी के पानी के भी कुल्ले कर सकते हो, वो भी आपके मसूड़ों के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा आप क्या कीजिए कि थोड़ा सा जो लहसुन होता है या अदरक का जो पेस्ट होता है उसमें क्या होता है, एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं लहसुन और अदरक दोनों में, उनको अलग अलग यूज़ करना है। लहसुन का पेस्ट बनाना है और उस पेस्ट से अच्छे से आपको अपने गम्स पे लगाना है और लगा के दो या तीन मिनट छोड़ दो। उसके बाद आप उसको फिर से क्लीन करके कुल्ला से गार्गल कर लेना है। गार्गल करने से क्या होगा कि जितना भी अंदर जो बैक्टीरिया है मसूड़े के अंदर वो सारे घुल के बाहर निकल जाएंगे, जिससे ये इन्फेक्शन बढ़ेगा नहीं और जहाँ तक आपके गम में प्रॉब्लम हो वहीं स्टॉप हो जाएगी।
बाद इस लहसुन के अलावा आप अदरक का जो पेस्ट होता है, अदरक में भी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, तो अदरक के पेस्ट को भी आप अपने गम्स पे लगाइए, अच्छे से मसूड़ों पे लगाइए और लगा के कम से कम पाँच मिनट छोड़ दीजिए। छोड़ने के बाद अच्छे से उसको गार्गल कीजिएगा, क्योंकि उसका भी जो एंटी इन्फ्लेमेटरी जो गुण होता है ना, वो क्या करेंगे, वहाँ पे जो बैक्टीरिया उनको किल करेगा और वो फिर पानी के साथ घुल के बाहर निकल आएंगे, तो आपका जो प्रॉब्लम है वो वहीं स्टॉप हो जाएगी। लहसुन और अदरक दोनों में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण रहता है, तो आप कभी अदरक का इस्तेमाल कर सकते हो और कभी लहसुन का इस्तेमाल कर सकते हो, दोनों को एक साथ करने की ज़रूरत नहीं है। इनके अलावा होता है ऑयल पुलिंग। ऑयल पुलिंग एक बहुत अच्छा ऑप्शन होता है होम रेमेडीज़ के लिए। आपको थोड़ा सा नारियल का तेल लेना है और उसको अपने मुंह में अच्छे से घुमाना है चारों ओर, और कम से कम 30 से 40 सेकेंड कीजिए। बहुत सारे लोग बोलते हैं एक से दो मिनट, लेकिन इतना पॉसिबल नहीं होता है। आप 30 से 40 सेकेंड तक अपने माउथ में ऑयल को रखिए, उसके बाद आप अच्छे से गार्गल कर लीजिए। तो ये भी आपके मसूड़ों के जो इन्फेक्शन है उसको बढ़ने नहीं देगा और आपके जो पायरिया है उसको जड़ से ख़त्म होने में मदद करेगा। इसके अलावा tea tree oil, tea tree oil में भी एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाया जाता है। अगर इसका इस्तेमाल से भी आपके जो मसूड़े हैं वो स्वस्थ रहते हैं। ये मैंने कुछ होम रेमेडीज़ बताई, आप इनका ट्राई ज़रूर कीजिएगा अगर आपके पायरिया की प्रॉब्लम है तो। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। Thank you.